टीम इंग्लैंड है इस समय वेस्ट इंडीज दौरे पे। दोनों देशों के बीच व्हाइट बॉल सीरीज खेली जा रही है। पहले तीन मैचों की ओडीआई सीरीज हुई जिसमें वेस्ट इंडीज ने अपने घर में इंग्लैंड को दो एक से सीरीज में मात दे दी। तो अब दोनों देशों के बीच शुरू होने वाली है पांच मैचों की टी ट्वेंटी आई सीरीज जो कि तेरह दिसंबर से शुरू होने वाली है। और इसके लिए आपको बताएं तो वेस्ट इंडीज ने अपनी स्क्वाड का ऐलान कर दिया है। तो साथ ही एक विस्फोटक ऑलराउंडर की वापसी हुई है दो सालों के बाद। ये विस्फोटक ऑलराउंडर है Andre Russell, जिनकी दो सालों के बाद वेस्ट इंडीज की टी ट्वेंटी आई टीम में वापसी होने जा रही है। आखिरी बार Andre Russell हमें 2021 के T20 World Cup में खेलते हुए नजर आए थे वेस्ट इंडीज से, जो कि यूएई में हुआ था। लेकिन अब दो सालों के बाद वेस्ट इंडीज ने एक बार फिर से Andre Russell को टी ट्वेंटी आई स्क्वाड में शामिल किया है। अगले साल T20 World Cup होने वाला है, इस कारण ताकि हो सकता है अब कि Andre Russell हमें अगले साल T20 World Cup 2024 में नजर आए, जो कि तीन जून से शुरू होने वाला है। आपको अगर बताएं तो Andre Russell के साथ साथ एक और खिलाड़ी है शर्फेन रदरफोर्ड, जिनकी टी ट्वेंटी आई में चार सालों के बाद वापसी होने जा रही है। तो साथ ही अभी ओडीआई सीरीज में जो कप्तान थे shai hope, उन्हें अब वाइस कप्तान बनाया गया इस टी ट्वेंटी आई सीरीज के लिए। तो rovman powell की कप्तानी में वेस्ट इंडीज इंग्लैंड का सामना करने वाली है। इसी के साथ एक बार वेस्ट इंडीज की टी ट्वेंटी आई की स्क्वाड जो ऐलान हुई है उस पर भी नजर डालते हैं। वेस्ट इंडीज की टी ट्वेंटी आई स्क्वाड में शामिल है rovman powell कप्तान, shai hope वाइस कप्तान, Roston Chase, Matthew Forde, Shimron Hetmyer, Jason Holder, Akeal Hosein, Alzarri Joseph, Brandon King, Kyle Mayers, Gudakesh Motie, Nicholas Pooran, Andre Russell, Sherfane Rutherford, Romario Shepherd. आप इस स्क्वाड में देख सकते हैं कि nicholas pooran, काइल मेयर्स और जेसन होल्डर की भी वापसी हुई है, जिन्हें ओडीआई स्क्वाड में शामिल नहीं किया गया था, लेकिन अब टी ट्वेंटी आई सीरीज में हमें खेलते हुए नजर आने वाले हैं। लेकिन मेन यही है कि Andre Russell की दो सालों के बाद वापसी होने वाली है। एक बार अगर रसल के हम टी ट्वेंटी आई के स्टार्ट्स पर नजर डालें तो अगर बल्लेबाजी की बात करें तो 67 मैचेस की 57 इनिंग्स में रसल ने 741 रन बना रखे हैं 156 की शानदार स्ट्राइक रेट से, तो एक हाफ सेंचुरी लगाई है। वहीं बॉलिंग की बात करें तो 67 मैचेस की 56 इनिंग्स में 39 विकेट चटकाई है 9.19 की इकोनॉमी से, और इनका बेस्ट बॉलिंग इंडिविजुअल है 43 रन देकर तीन विकेट चटकाना। हम सारे जानते हैं कि Andre Russell कितने विस्फोटक बल्लेबाज है, तो गेंदबाजी भी काफ़ी ही शानदार करते हैं। जब से वो वेस्ट इंडीज़ के लिए टी ट्वेंटी इंटरनेशनल नहीं खेल रहे थे तब तक हमें टी ट्वेंटी की तरह तरह की जो है लीग्स में नजर आ रहे थे, तो साथ ही आईपीएल में भी केकेआर के लिए खेलते हुए नजर आने वाले हैं। लेकिन अब इंटरनेशनल में उनकी दो सालों के बाद वापसी हुई, तो देखने वाला हो कि इन पांच मैचों की टी ट्वेंटी आई सीरीज में किस तरह का कमाल दिखाते हैं। बाकी आपका इस बारे में क्या कहना है मुझे फटाफट से कमेंट्स जरूर बताइए। अभी toofan sports इस लाइक कमेंट और चैनल सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी नहीं भूलिएगा।